दोस्तों, इस वीडियो के अंदर JK Tyre समेत नौ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है ईपीएल लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 220 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 2.15 रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फोर्थ ऑफ अगस्त की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि फोर्थ ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Kirloskar oil engines limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 390 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 2.50 रुपीस का एंड इस डिविडेंड को भी देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फोर्थ ऑफ अगस्त की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि फोर्थ ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एक्सचेंजिंग सॉल्यूशंस लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 107 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे धमाकेदार डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 15 रुपीस का। लगभग करंट मार्केट प्राइस से 14% का डिविडेंड बन जाता है और एक दिन के अंदर ये जो स्टॉक है 16% की तेजी में था। डिविडेंड अनाउंस होने से पहले इसका जो प्राइस था वो लगभग 92-93 रुपीस के आसपास में चल रहा था एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है KEC international limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 582 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है थ्री रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है VRL logistics limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 707 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फाइव रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है कामधेनु वेंचर्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 268 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ बोनस मिलेगा, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका जो एक स्टॉक होगा वो दो स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। या फिर आप ये भी कह सकते हो आपके पास में इस कंपनी के जितने भी स्टॉक्स होंगे वो सारे यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस स्टॉक बोनस को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फर्स्ट ऑफ अगस्त की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि फर्स्ट ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है JK tyre industries limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 249 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टू रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जुलाई की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Hatsun agro products limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 947 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है नाइनटीन्थ ऑफ जुलाई को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस रहने वाला है वो डिविडेंड एंड क्वार्टर वन के रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। अब अगर कंपनी के quarter one results last quarter के अकॉर्डिंगली काफी अच्छे आते हैं एंड साथ ही साथ में कंपनी जो है डिविडेंड अपनी डिविडेंड हिस्ट्री के अकॉर्डिंगली अच्छा अनाउंस करती है तो डेफिनेटली स्टॉक में हमें एक शानदार रैली देखने को मिल सकती है।
आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है क्राइसिल लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 3824 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है सेवनटीन ऑफ जुलाई को एंड बोर्ड मीटिंग का पर्पस वही रहने वाला है डिविडेंड एंड क्वार्टर वन के रिजल्ट्स को लेके। अब क्वार्टर वन के रिजल्ट्स काफी ज्यादा एक्सपेक्टेड है कि अच्छे आएंगे एंड साथ ही साथ में अगर डिविडेंड कंपनी ने अपनी डिविडेंड हिस्ट्री के अकॉर्डिंगली अच्छा अनाउंस किया तो इस स्टॉक में भी हमें एक शानदार रैली देखने को मिल सकती है। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही। यही नौ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.